हेलो फ्रेंड तो चलिए बिना देरी करते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, आजकल आलू देखिए मार्केट से लेके आने के बाद एक दो दिन बाद देखिए इस तरह से अंकुरित होना शुरू हो जाता है। लेके आने के बाद हम लोग धो के ही रखते हैं तो धो के रखने के बाद तो और ज़्यादा देखिए इस तरह से अंकुरित हो जाता है। तो आप क्या कीजिए इसके लिए, जब भी आप मार्केट से आप लेके आएँ आलू को तो सबसे पहले हम लोग धोते हैं तो सिंपल पानी से, सादा पानी से ना धोकर देखिए इस तरह से खूब गर्म पानी मतलब तेज़ गर्म कर लीजिए पानी और उसमें कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए डुबा दीजिए। मतलब पकाना नहीं है, जो जो अंकुरित हो रहा है उसका जो प्रोसेस है वो रुक जाएगा। देखिए इस तरह से आप कम से कम पाँच से दस मिनट डिप करके आलू को रखिए, वो पकेगा नहीं, कुछ भी नहीं होगा, बस जो अंकुरित हो रहा है वही उसका प्रोसेस रुक जाएगा। और इसके बाद आप दस दिन तक देखिएगा इसमें अंकुरित नहीं होगा। देखिए बोलते हैं ना कि इस तरह का अंकुरित जो होता है वो पॉइजन होता है, मतलब स्लो पॉइजन की तरह। तो देखिए हम इस तरह से ही रखते हैं। देखिए पहले सबसे पहले लेके आते हैं तो हम गर्म पानी से ही हम धोते हैं। तो देखिए इस तरह से अंकुरित नहीं होता है, अंकुरित हुए भी रहता है तो देखिए इस तरह से काला काला हो जाता है अंकुरित, फिर उसमें अंकुरित नहीं होता है। तो आप कभी भी लेके आइए तो आप सादा पानी से नहीं, गर्म पानी से धोइएगा। I hope ये टिप आपको अच्छा लगा होगा। तो दूसरा टिप्स है, देखिए हम लोग हमेशा पापड़ या फिर देखिए चिप्स वगैरह तल तलते हैं तो इस तरह से अपना जो ये फैन हुआ, कढ़ाई हुआ, देखिए साइड साइड पूरा तेल की वजह से पूरा गंदा दिखने लग जाता है और जल्दी छूटता भी नहीं है। तो आप बर्तन धोने वाला साबुन से ना धोकर देखिए नहाने वाला साबुन जो होता है, आप जिससे भी नहाते हो उससे आप साफ़ कीजिए, बहुत जल्दी साफ़ हो जाता है। बहुत ज़्यादा मेहनत करना भी नहीं पड़ेगा आपको, बहुत जल्दी से आपका अच्छा रिजल्ट मिलता है। देखिए ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत नहीं है, देखिए कैसा चमक गया है, लग ही नहीं रहा था कि इस तरह से पहले गंदा हुआ था। तो I hope ये टिप भी आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो को आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगता है तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। तो चलिए देख लेते हैं तीसरा टिप्स। जब भी हम लोग सब्जी बनाते हैं या दूध उबालते हैं, खाना बनाते हैं, उसमें उबल के नीचे कुछ ना कुछ गिर जाता है। तो आप क्या कीजिए, छोटा प्लेट आप ठीक सीधा में चूल्हा के सीधा में ही रख दीजिए। तो चौथा टिप्स है, देखिए हम लोग कुछ भी फ्राई करते हैं तो तेल का छींटा बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो देखिए इस तरह का ढक्कन हर हर घर में होता है। तो आप इस तरह से ढक्कन को पकड़िए एक हाथ से और जो भी आप जो फ्राई कर रहे हैं एक हाथ से उसको पकड़ के इस तरह से पकड़िए, आपको तेल का छींटा कभी नहीं पड़ेगा। तो पांचवा टिप देख लेते हैं। देखिए इस तरह का जो बर्तन धोने वाला है तार वाला, आप जब ख़त्म हो जाता है तो हम लोग फेंक देते हैं। तो आप फेंकिएगा मत, इसको अच्छा से साफ करके साबुन से सुखा लीजिए। और ये ग्रेटर में देखिए इस तरह से आप ग्रेट कीजिए। आपका जो ग्रेटर है वो देखिए अच्छे से दार हो जाएगा। इसके बाद अगर कैंची कैंची आपका अगर अच्छे से नहीं चल रहा है तो उसको भी आप इस तरह से छोटा छोटा इसको काटिएगा। इस तरह से देखिए जिस तरह से काट रहे हैं वीडियो में तो आपका कैंची अच्छा से चलने लग जाएगा। देखिए आप बेकार फेंकने से अच्छा है कि इसका भी रीयूज हो जाता है और कैंची भी सही हो जाता है। तो चलिए चट्टा टिप देख लेते हैं। देखिए हम लोग का गैस चूल्हा का जो बर्नर होता है, वो जो जो होल होता है वो भी बंद हो जाता है और देखिए बहुत दिन ऐसे ही साफ़ नहीं करने से काला पड़ जाता है। तो चलिए साफ़ कर लेते हैं इसको। तो देखिए एक कटोरी सादा पानी लिए हैं। इसके बाद ये वाइट विनेगर है, इसको डाल देते हैं। देखिए दो चम्मच दो टिप्पी। इससे बहुत ही अच्छा साफ़ हो जाता है। आपको जो होल रहता है वो भी पूरा क्लियर हो जाता है। अगर आपके पास जैसे सिट्रिक एसिड होता है, देखिए अगर है नींबू का फूल जो नींबू सब्जी बोलते हैं, अगर है तो आप डाल दीजिए, नहीं है तो तो भी चलेगा विनीगर से भी। विनीगर को थोड़ा सा बढ़ा लीजिएगा। देखिए है तो हम डाल दे रहे हैं। ये बहुत आसानी से आपको किराने के दुकान में मिल जाते हैं। अब जब भी राशन वगैरह लेते हैं तो आप पूछिएगा, ज़रूर मिल जाएगा। इसको भी डाल देते हैं। इसके बाद ये बर्नर जो है इसको भी डाल देते हैं। इसके बाद आपको चूल्हा में, गैस चूल्हा में आपको इसको उबालना है, तेज़ उबालना है। देखिए जितना भी होल है वो भी आपको क्लियर हो जाएगा। इसके बाद देखिए इस तरह से बर्तन धोने वाला इसे ले लीजिए। इसके बाद रगड़ के आप साफ़ कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो आप उसको रात भर छोड़ दीजिएगा तो भी बहुत अच्छा साफ़ हो जाता है। देखिए इस तरह से देखिए पूरा होल जो है वो पूरा क्लियर हो गया है और देखिए साफ़ भी हो गया। पहले कितना काला था। और ये है कि रात को इसको रात भर हम भिगा के छोड़ दिए। आप इस तरह से उबाल के आप रात भर अगर छोड़ देते हैं तो देखिए बहुत आसानी से साफ़ हो जाता है। I hope ये टिप आपको अच्छा लगा होगा। तो देखिए इस तरह से आप ज़रूर करके देखिए, महीना में एक बार ज़रूर साफ़ करना चाहिए। तो दे, देख लेते हैं, चलिए सतवां टिप्स। देखिए रोटी हर कोई बनाने जानते हैं, लेकिन कभी-कभी ना कुछ अलग सा रोटी बनाने का मन होता है। तो देखिए अब ले रहे हैं हम दूध, एक कटोरी दूध लिए हैं और उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। इसके बाद हल्का सा उसको मिला देते हैं। इसके बाद उसमें आटा डालेंगे। आपको कितना चाहिए आटा उसके हिसाब से इसको नरम आटा गूंथना है। देखिए इस तरह से मिला लेते हैं हल्का सा दूध और घी को। इसके बाद आटा डालेंगे। आप, आपको कितना डालना है उसके हिसाब से डालिए। देखिए एक कटोरी डाल दिए हैं। इसके बाद इसमें नमक डालेंगे। अगर आप आटा में मतलब रोटी में आपको अगर नमक पसंद है तो डालिए, नहीं तो स्किप कर सकते हैं, आपका पसंद के ऊपर। देखिए डाल दिए हैं एक चम्मच नमक। इसके बाद अभी हल्के हाथों से मिला के फिर हम लोग नरम आटा गूँथेंगे पानी से ही। गूँथने के बाद इसके बाद इसको ढक के कम से कम पाँच मिनट ज़रूर रखिएगा रेस्ट। कभी इस तरह से आप ट्राई करके देखिए, बहुत ही सॉफ्ट रोटी या पराठा बनता है। तो ट्राई ज़रूर करके देखिए। अगर चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसी तरह का टिप्स एंड ट्रिक लेकर आते रहते हैं। तो देख लीजिए कितना अच्छा और देखिए सब पराठा बन रहा है। आठवां टिप्स, ये टिप्स तो नहीं है, देखिए मतलब हम हम यूट्यूब में देखते हैं ना कि जब भी दूध गर्म करते हैं तो उसमें इस तरह सा, इस तरह से करचुल या फिर आप चम्मच रख देंगे तो उबल के आप मतलब दूध नहीं गिरेगा ऐसे कहते हैं। लेकिन देखिए आप चम्मच रख लीजिए या फिर इस तरह का करचुल रख लीजिए। देखिए आपके सामने ही देखिए उबाल रहे हैं, देखिए कुछ नहीं होता इससे, वो गिर के ही रहेगा जब तक कि आप गैस कम ना करें या बंद नहीं करें। उबला आलू बहुत ही ज़रूरत पड़ता है नाश्ता बनाने के लिए या पराठा बनाने के लिए। तो आप क्या कीजिए, जब भी आप दाल बनाते समय उसी टाइम आप आलू को अच्छे से छिल के धो के दाल के साथ ही बॉईल कीजिए, आपका समय और गैस बच जाए।